पुलिक्स के मताबिक वो नशे में था उसे गिरफतार कर लिया गया है दक्ष्वी दिल्ली में एक ऐसा सेरियल ठक पकड़ा गया है जो तकरीबन 30 से 35 अलग अलग केस में वांटेट था उस पर करीब 600 करोड की ठकी का आरोप है आरोपी हर्श वर्धन रेडी के पास से कई कार वरामद हुई है जिनमें एक की क्रिमत 3 करोड बताई जा रही है हर्श वर्धन बड़े शेहरों की पौश इलाखों में बड़ी-बड़ी कोठिया किराए पर लेता था और फर्जी कंपनी बना कर लोगों को ठकता था पिछले साल दिल्ली के सिविल लाइन सिलाखे में हुए मर्सेडीज हीटर रंड केस में आरोपी नावालिक ड्रैवर के पिता के खलाफ चारश शीट दाखिल की गई है पिछले साल चार अपरेल के हुए इस आसे में 32 साल के सिधार शर्मा की मौत हो गई थी इस मामले में आरोपी पिता एक बिजनसमेन है और फिलहाल जमानक तो बाहर है दिल्ली सरकार की सभी सरकारी योजनाओं से आम आदमी शब्द हटाने के चुनाव आयोग के आदेश पर कारवाई शुरू हो गई है चुनाव आयोग ने दिल्ली में 48 घंटे के अंदर सरकारी योजनाओं में होर्डिंग डिस्प्ले बैनर पर लेखे आम आदमी शब्ट को हटाने का आदेश जिया था बिजेपी नेता विजेंदर गुपता ने आपत्ती जिताई थी कि दिल्ली सरकार ही कई योजनाओं के जरीए आम आदी पार्टी का प्रचार किया जा रहा है दिल्ली में कई प्रतिबंदित हतियारों के साथ एक महिला समेट तीन लोग ग्रफतारूं हैं इनके पास से दो कारबाइन, 36 पिस्तॉल और दो रिवार्वर बरामदूी हैं यह हतियार MP के खरगॉन और सेंदवा से दिल्ली NCR लाए जा रहे थे यह हतियार ट्रक की बैटरी में छुपा कर रखे गए थे दिल्ली NCR में तापमान समाने से ज्यादर रिकॉर्ड दर्च किया जा रहा है मार्च में समाने तापमान 34 डिगरी होता है लेकिन गुरुआर को तापमान 37 डिगरी रहा 13 मार्च को होली से 24 मार्च तक दिल्ली का न्यूंतन तापमान दोगुना दर्च किया जा रहा है प्रवर्तर निदेशाले ने शारुखान उंकी पत्नी गौरी खान और एक्ट्रस जुही चावला को नोटिस भेजा है आईपेल की टीम केक्यार के मालिक शारुखान जुही चावला और उंके पती जहमेता पर टीम के शेर ट्रांसफर डील के दौरान अपनी टीम के शेर की कीमत कम बता कर फेमा नियमो के उलंगन का शक है मुंबई में अंधरी वेस्ट के वीरा देसाई लाखे में एक रिहाशी इमारत में भीशड आग लग गई आग में इमारत की छटी मंजिल का एक मकान पूरीत्रा जलकर खाक हो गया हासे के वक्त मकान में कोई नहीं था आग को काफी देर बाद बुजाए जा सका माराश्ट के उस्मानाबाद में शिवसेना सांसद रविंद गायकवाड के समर्तों ने एर इंडिया करमचारी का पुतला जलाया जिसकी गायकवाड ने चपप से पिटाई की थी मुंबई में इसमाईल यूसफ कॉलेश के गेट को लेकर रिवाश शुरू हो गया है कॉलेश के गेट पर स्वास्तिक का निशान लगाया गया है आरोफ है कि कॉलेश एक मुसलिम समासेवी के नाम पर बनाया गया था और राय सरकार स्वास्तिक का निशान लगा कर इसका भगवा करण कर रही है कोई सरकार मंत्री और स्थानी शिरसेना विधायक रविंद्र वायकर जिनकी डोनेशन से गेट बनाये गया है उनका कहना है कि कुछ लोग जानबूश कर इसे सामत्रदाइक रंग दे रहे हैं